आप सभी ने पिछला वीडियो तो देखा ही होगा जिसमें हमने एक्सरसाइज 1.1 को स्टार्ट किया था और उस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री और फोर, ओके, चार क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिए थे। अभी हम आगे के क्वेश्चंस देखेंगे। तो ये है आपका फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ क्वेश्चन में देखिएगा सेट ए दिया है, बी दिया है और सी दिया है, उसके बाद यूनिवर्सल सेट भी दिया गया है। तो हमें क्या करना है, वेरीफाई द फॉलोइंग. यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जैसे कि ये वाला, इसे आप वेरीफाई करो। मतलब वेरीफाई करने का मतलब क्या है, जैसे यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है, ठीक है, और बीच में क्या है, इक्वल का साइन। मतलब आपको ये वेरीफाई करना है कि ये और ये दोनों क्या है, बराबर है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है, चलो मैं आपको समझाती हूँ। सबसे पहले एक काम करो, ए बी सी और यूनिवर्सल सेट को यहाँ पे लिख लो, ठीक है। तो पहले मैं यूनिवर्सल सेट लिखती हूँ, ऐसे आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। सबसे ऊपर यूनिवर्सल सेट लिख देते हैं, one two three four five six seven eight nine और ये टेन, ठीक है। फिर सेट ए लिख देते हैं, one two three four, set B लिख देते हैं, three four five six, set C लिख देते हैं, four five six seven eight, four five six seven और ये एट, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इनकी हेल्प से ये वेरीफाई करना है। तो कैसे करोगे, देखो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो हम ये जो लेफ्ट हैंड साइड में है ना, इसको लाने की कोशिश करेंगे कि इसका फाइनल आंसर क्या आएगा, मतलब इसका वैल्यू क्या आएगा, ठीक है। तो देखो हमें क्या चाहिए, सेट ए तो हमारे पास है, लेकिन बी इंटरसेक्शन सी है क्या, नहीं है ना। तो हम लोग सबसे पहले बी इंटरसेक्शन फाइंड करेंगे। तो कैसे करोगे, देखो यहाँ पे लिखिए B intersection C. B intersection C का मतलब आप क्या करोगे, सेट बी और सेट सी में देखोगे और दोनों में जो कॉमन एलिमेंट रहेंगे उनको आप यहाँ पे लिख दोगे। इंटरसेक्शन मतलब क्या होता है, वो एलिमेंट जो दोनों में हो, ठीक है। तो बी इंटरसेक्शन सी है ना, तो देखो कौन कौन से एलिमेंट्स है जो दोनों में आ रहे हैं। देखो थ्री इसमें तो है पर इसमें नहीं है, लेकिन फोर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, मतलब फोर आ जाएगा, फाइव भी आ जाएगा क्योंकि फाइव भी दोनों में है, कॉमन है ना, सिक्स दोनों में है तो ये आ जाएगा। इसके अलावा और कुछ सेवन एट ये तो बस इसी में है, सी में है, बी में नहीं है, तो ये नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या निकाल लिया, बी इंटरसेक्शन सी। अब उसके बाद हम लोग A union B intersection C find out कर सकते हैं। तो लिखते हैं यहाँ पे, दिखाई दे रहा है ना आपको, कुछ ज़्यादा ही छोटा तो नहीं लिख रही मैं, ओके थोड़ा सा बड़ा करती हूँ। देखो A union B intersection C, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपको कौन कौन सा सेट देखना है, तो देखो सेट ए को देखना है और ये जो इसका आंसर आया था ना बी इंटरसेक्शन सी, यानी कि ये वाला सेट, मतलब इसे देखोगे और इसे देखोगे, बाकी बीच में और किसी को मत देखना, ओके, समझ में आ रही बात। तो या तो एक काम करो ना, सेट ए को पहले लिख दो। सेट ए में क्या है, one two three four, one two three four, है ना। ऊपर नीचे देखने से अच्छा है कि इधर ही आप लिख दिया करो। फिर यहाँ पे क्या है, यूनियन, तो यूनियन बी इंटरसेक्शन सी क्या आया है, ये देखो फोर फाइव सिक्स लिख दीजिए।
ठीक है, अभी यूनियन मतलब आपको पता है हमें ना ये यूनियन ये लिखना है, ठीक है। तो यूनियन मतलब क्या होता है कि ये दोनों सेट में जो भी एलिमेंट है ना सबके सब आने चाहिए, बस एक कंडीशन है कि रिपीट नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं करती हूँ, देखो वन आएगा, एक काम करो ये लाइन से लिख दो, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब जो आया है उसको मत लिखना, इसमें देखना, ठीक है। जो आ चुका है उसको नहीं लिखेंगे, बाकी जो नहीं आया उसको हम लिख देंगे। तो फोर देखो हम पहले से लिख चुके हैं तो वो लिखने की जरूरत नहीं है। फाइव लिखा है क्या? नहीं ना, तो फाइव को लिख देंगे। उसके बाद सिक्स लिखा है नहीं, तो उसको भी हम लोग लिख देंगे, ठीक है। तो ये हमें क्या मिला, A union B intersection C, इसको लिखिए इक्वेशन नंबर वन, ओके। समझ में आ गया। अब हमें क्या चाहिए, ए यूनियन बी चाहिए और ए यूनियन सी चाहिए, तभी तो हम यहाँ पे इंटरसेक्शन बता पाएंगे दोनों का, है ना। तो अब हम लोग यहाँ पे ए यूनियन बी निकालेंगे, तो ए यूनियन बी कैसे मिलेगा, सेट ए और बी को देखना, यूनियन मतलब सबके सब एलिमेंट्स आएंगे, बस जो रिपीट मतलब जो दो दो बार रहेगा उसको एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले इसमें के जो भी एलिमेंट्स हैं उनको आप लिख दो। तो वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब नीचे वाले में देखो थ्री फोर, ये तो आ चुका है ना, तो इसे मत लिखना। फाइव सिक्स आया है, नहीं आया, इसको आप लिख दीजिए, ठीक है। ये क्या हो गया, ए यूनियन बी। अब हम लोग ए यूनियन सी निकालेंगे क्योंकि इसकी भी हमको जरूरत पड़ेगी ना। तो ए यूनियन सी मतलब क्या, अब आपको कौन से कौन कौन से सेट देखने हैं, तो ए और सी, बी को नहीं देखना है, ठीक है, इसको अभी भूल जाओ। तो ए और बी, ए और सी के अंदर जो भी एलिमेंट्स रहेंगे सबको हम लिखेंगे, बस कोई एलिमेंट यहाँ पर रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये लाइन से पूरा उठाओ और लिख दो, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब सी में आ जाइए, फोर हम लिख चुके हैं तो लिखने की जरूरत नहीं है। फाइव लिखा है क्या, नहीं लिखा है, इसको लिख दो। फिर सिक्स को लिख दो, सेवन लिख दो, एट लिख दो, खत्म, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या क्या मिला, ए यूनियन बी मिला और ए यूनियन सी मिला। अब हम यहाँ पे इंटरसेक्शन बता सकते हैं ना दोनों का, बता सकते हैं। तो चलिए करते हैं, यहाँ पे लिखेंगे A union B intersection A union C, समझ में आ रहा है कि नहीं। अब उसके बाद दोनों सेट को लिख दो, ठीक है। ये देखिए ए यूनियन बी कितना आया है, one two three four five six लिख देते हैं, one two three four five और ये सिक्स, ठीक है। बीच में क्या है, इंटरसेक्शन, तो ऐसे करके इंटरसेक्शन हो जाएगा। उसके बाद ए यूनियन सी कितना आया, ये देखो one two three four five six seven eight लिख देते हैं, one two three four five six seven और ये एट, ठीक है। अब हमें क्या बताना है यहाँ पे, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, कॉमन एलिमेंट, जो कुछ भी कॉमन रहेगा वो हम क्या करेंगे यहाँ पे लिख देंगे, ओके। कॉमन मतलब दोनों में होना चाहिए, ठीक है। अभी अभी यहाँ पे सिखाया था ना मैंने, इधर हम तो कर रहे थे, ठीक है, मैंने आपको बताया था ना वही। तो चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं आ, दोनों में होना चाहिए, तो वन इसमें भी है इसमें भी है तो वन आ जाएगा। उसके बाद टू इसमें भी इसमें भी, चलिए ये भी आ जाएगा। फिर थ्री दोनों में है। उसके बाद क्या आएगा, देखिए फोर, फोर भी दोनों में है ना, तो फोर को भी लिख देंगे। उसके बाद फाइव और सिक्स, फाइव सिक्स दोनों में है, लिख देते हैं। इसके अलावा अच्छा ये तो खत्म हो चुका, अब आगे देखोगे सेवन और एट, तो सेवन और एट तो इसमें है ही नहीं, तो वो लिखने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही लिखेंगे। इसको लिखिए इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को देखिए, मतलब ये और ये कितना आया है, one two three four five six, यहाँ पे one two three four five six, दोनों के दोनों क्या है, बराबर है, इक्वल है कि नहीं, तो ये तो अपने आप ही वेरीफाई हो गया, अपने आप नहीं हुआ, हमने किया, ठीक है, ऐसा हमने इसको सॉल्व किया। और फिर हम बत, हम बता सकते हैं क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, from one and two, from equation one and two, one और टू से हमको क्या पता चलता है, इसको आप पूरा उठाइए और लिख दीजिए, ठीक है। हमें क्या समझ में आ रहा है कि A union B intersection C is equi is equal to A union B intersection A union C. समझ में आया आपको? तो ये है आपका फाइनल आंसर। ऐसे ही हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। ये तो पहला सब क्वेश्चन था, अभी इसके आगे और भी छः हैं, अभी सात थे इसमें टोटल, ठीक है। तो एक तो हमने सॉल्व कर लिया है, आप लोग देख सकते हो। और साथ ही साथ ये भी बताते चलो कि ये पता है आपको कौन सी प्रॉपर्टी है, तो इसको कहते हैं distributive property. क्या होता है ना, ये डिस्ट्रीब्यूट होता है। देखो मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ, है ना, पता होना चाहिए ना। मैंने बोला था ना वो बेसिक वाले वीडियो में कि मैंने कुछ प्रॉपर्टीज नहीं बताई है, बाद में आपको बताऊंगी, तो चलो अभी बता देती हूँ। इसको कहते हैं distributive property. जैसे यहाँ पे क्या है, A union B intersection C, तो क्या होगा ना, ये जो ए है ना ये दोनों के पास जाएगा, ठीक है। अब कैसे जाएगा, देखो ए यूनियन बी हो जाएगा, राइट, फिर ए यूनियन सी होगा, ए यूनियन सी, और बीच में क्या है इंटरसेक्शन, तो यहाँ पे इंटरसेक्शन आएगा। देखो ए यूनियन बी, फिर इंटरसेक्शन है तो इंटरसेक्शन, उसके बाद ए यूनियन सी, इसको कहते हैं distributive property, ठीक है। तो चलिए आप लोग इसको लिख सकते हो और फिर उसके बाद हम लोग सेकेंड सब क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा सेकेंड सब क्वेश्चन, ये भी आपका distributive property ही है। पहले क्या था, पहले वाले क्वेश्चन में यहाँ पे यूनियन, यहाँ पे इंटरसेक्शन, अभी यहाँ पे इंटरसेक्शन, यहाँ पे क्या है यूनियन। तो क्या होगा, ये जो ए है ना दोनों के पास जाएगा। कैसे, ए इंटरसेक्शन बी यूनियन, देखो बीच में यूनियन है ना तो यहाँ पे यूनियन आएगा, ठीक है, फिर ए इंटरसेक्शन सी, ओके। अभी इसे हमें क्या करना है, वेरीफाई करना है, तो चलिए करते हैं।
सबसे पहले हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी? बी यूनियन सी की। तो यहाँ पे हम B union C find out कर लेते हैं। बी यूनियन सी मतलब क्या? अभी ये दोनों सेट को हम लोग देखेंगे और इनमें के सारे एलिमेंट्स को हम यहाँ पे लिख देंगे। बस ध्यान क्या रखना है कि कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है? तो चलो क्या करेंगे, ये लाइन से लिख दो, तीन चार पाँच छः, तीन चार पाँच छः। अब नीचे वाले में देखो जो रिपीट हो रहा है उसको हटा दो, बाकी को लिख लो। तो चार लिख चुके हैं, पाँच लिख चुके हैं, छः ये भी लिख चुके हैं, सात आठ लिखा है नहीं, इसको लिख लीजिए। तो ये क्या हो गया, बी यूनियन सी। अभी हमको ये मिल गया तो हम लोग ये भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे therefore A intersection B union C is equal to, तो ए क्या है, ए को लिख लीजिए सेट ए को, A one one two three four, ठीक है। फिर यहाँ पे इंटरसेक्शन है तो इंटरसेक्शन, उसके बाद बी यूनियन सी कितना आया है, ये देखो ये आया ना, लिख दीजिए थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और ये एट, ठीक है। अब हमें बताना क्या है, इंटरसेक्शन, ये दोनों का इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन मतलब क्या, मैंने पहले ही बताया, कॉमन एलिमेंट जो दोनों में हो, तो थ्री और फोर दोनों में है, बाकी और कुछ है क्या, नहीं, तो बस यहाँ पे थ्री और फोर को हम लोग लिख देंगे, इसको लिखेंगे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। अब देखो अगर हमें ये वेरीफाई मतलब इसका पता लगाना है तो हमें हमारे पास क्या क्या होना चाहिए, ए इंटरसेक्शन बी होना चाहिए और ए इंटरसेक्शन सी होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन सी निकालेंगे और उसके बाद हम आगे करेंगे। तो अब यहाँ पे लिखते हैं A intersection B. A intersection B मतलब क्या, ये दोनों में जो भी कॉमन एलिमेंट रहेगा उसको उठाइए और लिख दीजिए। तो वन टू इसमें, इसमें नहीं है, थ्री फोर इसमें है और इसमें दोनों में है, तो थ्री फोर को हम लोग लिख देंगे। और कुछ है क्या, फोर फाइव इसमें, इसमें नहीं है, तो बस इतना ही लिख करके छोड़ दो, ठीक है। ये क्या हो गया, ए इंटरसेक्शन बी। अभी ए इंटरसेक्शन सी निकाल लेते हैं, ए इंटरसेक्शन सी समझ में आ रहा है कि नहीं, बताइए कितना आसान है। हम्म अब ए इंटरसेक्शन सी, तो ए में देखो सी में देखो, कॉमन एलिमेंट को उठाइए और लिख दीजिए वन टू थ्री फोर। तो फोर देखो दोनों में है, दिखाई दे रहा है, वन नहीं है, टू नहीं है, थ्री भी नहीं है, देखो दिखाई दे रहा है नहीं, फोर है दोनों में, तो फोर को हम लिख लेंगे। और कोई एलिमेंट है, फाइव सिक्स सेवन एट इसमें है, नहीं है, तो बस यहाँ पे फोर ही आएगा, ठीक है। तो हमारे पास ये आ गया, ये आ गया, अभी हम ये बता सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे लिखेंगे therefore A intersection B, इसको ना ऐसे ब्रैकेट में कर देते हैं, A intersection B union A intersection C. अभी हमें क्या करना है, इनका यूनियन बताना है। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या आया है, थ्री कॉमा फोर, और यूनियन ए इंटरसेक्शन सी कितना आया है? फोर, ठीक है। अब आपको इसका यूनियन बताना है। यूनियन मतलब क्या होता है? आ, ये दोनों सेट्स के सभी एलिमेंट्स आएंगे, बस कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या आएगा देखो, थ्री आ जाएगा और फोर को भी लिख देंगे, और देखो फोर यहाँ पे भी है, तो क्या करना पड़ेगा, दो बार लिखेंगे क्या? नहीं, एक ही बार लिखना। मैंने बोला है कि एलिमेंट आपका रिपीट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या आया? थ्री फोर, इसका आंसर क्या आया, एलिमेंट क्या आया यहाँ पे? थ्री फोर। इसको आप लिखिए इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन नंबर वन देखो, इक्वेशन नंबर टू देखो, दोनों तो बराबर ही है, इसमें भी दो ही एलिमेंट, इसमें भी दो ही, थ्री फोर थ्री फोर, है ना, मतलब ये तो प्रूफ हो गया। तो क्या लिखोगे, जैसे पहले लिखा था बाय फ्रॉम, ओके ऐसे फ्रॉम वन एंड टू, क्या वेरीफाई हुआ है इसको आप लिख दीजिए। वन और टू से हम लोग बता सकते हैं कि A intersection B union C is equal to A intersection B union A intersection C. ये प्रूफ हो गया, मतलब ये वेरीफाई हो गया। समझ में आया आपको? तो ये क्या हो गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो फर्स्ट और सेकंड सब क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया, अभी हम लोग थर्ड सब क्वेश्चन देखेंगे। अभी हम लोग थर्ड सब क्वेश्चन देखेंगे तो मैं आपको बताते चलूँ, ये जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इसको हम लोग क्या कहते हैं, डी मॉर्गन्स लॉ कहते हैं। जैसे हमने पिछले दो क्वेश्चंस किए वो क्या था, distributive property. आप लिख करके रख लो, हाँ, क्योंकि मैंने प्रॉपर्टीज नहीं बताई है ना बेसिक वाले वीडियो में, तो अभी आप ध्यान में रखो, ओके, चाहिए तो लिख करके रखो। जो पीछे के दो थे वो क्या है, distributive property. और डी मॉर्गन्स लॉ में क्या होता है, देखो ए यूनियन बी और इसका कॉम्प्लीमेंट जो होगा ना वो किसके इक्वल होगा, तो वो इसके इक्वल होगा। अभी यहाँ पे हुआ क्या है वो मैं आपको समझाती हूँ। देखो ये जो कॉम्प्लीमेंट है ना ये दोनों के पास आ जाएगा, यानी कि ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। यहाँ पे यूनियन है तो यहाँ पे इंटरसेक्शन, मतलब इसका वैल्यू जो आएगा यानी इसके सेट के अंदर, मतलब जब हम निकालेंगे तो उसमें जो एलिमेंट्स रहेंगे वही इसमें भी रहेंगे, ठीक है। तो ये क्या है, डी मॉर्गन्स लॉ। देखो यहाँ पे लिख करके मैं आपको बता देती हूँ, आप लिखते जाइए ना साथ साथ में अच्छा पड़ेगा, ठीक है। डी मॉर्गन्स लॉ, पीछे वाले दो क्या थे, distributive property, ठीक है। चलिए अभी इसको भी हम वेरीफाई करते हैं। ये अपने आप में वेरीफाइड है, ठीक है, ये प्रूव हो चुका है कि इसका वैल्यू इसके इक्वल होता है, लेकिन अभी हमको भी तो वेरीफाई करना है। यहाँ पे बोला जा रहा है आप वेरीफाई करो, यानी हमें वेरीफाई करना है कि ये और ये दोनों क्या है, बराबर है। तो चलिए करते हैं। सबसे पहली बात, हमको ए यूनियन बी चाहिए होगा, तो ए यूनियन बी निकाल लेते हैं और फिर उसके बाद उसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। ऐसे डायरेक्टली कॉम्प्लीमेंट नहीं निकाल सकते, ओके। पहले ए यूनियन बी उसके बाद कॉम्प्लीमेंट। ये डैश को क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट। ये मैंने बेसिक वाले वीडियो में समझाया था, ठीक है। तो ए यूनियन बी आपको पता है कैसे निकालोगे, ए और बी के सारे एलिमेंट्स आने चाहिए, बस एक ही condition, repetition is not allowed, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर को आप लाइन से लिख दो, अब जो रिपीट है उसको हटाते जाना, थ्री फोर लिख चुके हो मत लिखो, फाइव सिक्स हाँ लिख दो, ठीक है, ये हो गया। अब हमें इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, ए यूनियन बी और फिर इसका कॉम्प्लीमेंट। अब कॉम्प्लीमेंट कैसे बताते हैं पता है आपको? चलो जाने दो, समझ लो एक बार से पढ़ने में किसी को भी याद होता नहीं है, आप भूल गए हो कोई बात नहीं, फिर से बता दो। सुनो क्या करना होता है ना, ए यूनियन बी के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं, ठीक है, ये सारे एलिमेंट्स हम क्या करेंगे, ये एक्स में देखेंगे, एक्स मतलब यूनिवर्सल सेट, ठीक है। तो ये जो एलिमेंट्स है ना जो एक्स में प्रेजेंट है उनको हम लोग कैंसिल करते जाएँगे, मतलब वो एलिमेंट्स हम नहीं लिखेंगे, ठीक है, इनको छोड़ करके बाकी के जो एलिमेंट्स रहेंगे उन्हें हम यहाँ पे ला करके लिख देंगे। जैसे कि देखो वन इसमें भी है, इसमें भी है, तो वन नहीं आएगा, ठीक है, टू यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, ये भी नहीं आएगा, थ्री इसमें भी, इसमें भी नहीं आएगा, फोर इसमें भी, इसमें भी नहीं आएगा, फाइव नहीं आएगा, सिक्स नहीं आएगा, ठीक है। तो इतने एलिमेंट्स को छोड़ करके कौन कौन से एलिमेंट्स बच रहे हैं, सेवन एट नाइन टेन, तो आप क्या करोगे, इन सभी को यहाँ पे लिख दोगे। कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या, जो है उसको हटा दो, बाकी जो बच रहा है उसको लिखो, लेकिन देखना कौन से सेट में है, यूनिवर्सल सेट में, जो सबसे बड़ा वाला सेट रहेगा ना उसमें हम लोग देखेंगे, ऐसे एबीसी में नहीं देखेंगे, ठीक है। तो सेवन एट नाइन टेन आ जाएगा यहाँ पे, इसको आप लिख दीजिए इक्वेशन नंबर वन। अब हमें क्या चाहिए, A, A complement intersection B complement. तो सबसे पहले हम लोग ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो ए कॉम्प्लीमेंट कैसे आएगा, वही सेम चीज, देखो सेट ए में देखो ये जो एलिमेंट्स इसके अंदर है उनको आप नहीं लिखोगे, बाकी जो बचे हुए एलिमेंट्स है उनको आप लिख दोगे, ठीक है। यूनिवर्सल सेट में वन है वन है तो मत लिखना, टू है टू है मत लिखना, थ्री नहीं लिखना, फोर नहीं लिखना, ठीक है। तो बस चार ही एलिमेंट है ना, तो ये चार नहीं आएँगे, बाकी जो बच रहे हैं ये सभी एलिमेंट्स यहाँ पे आ जाएँगे। तो five six seven eight nine ten लिख दीजिए, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और ये टेन, ठीक है। ये क्या हो गया, ए कॉम्प्लीमेंट। अभी हमको बी कॉम्प्लीमेंट बताना है, तो जैसे ए कॉम्प्लीमेंट बताया था वैसे ही बी कॉम्प्लीमेंट भी बता दो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ बी कॉम्प्लीमेंट, क्या करोगे बताओ, बी के अंदर जो भी एलिमेंट्स हैं उनको छोड़ करके बाकी जो एलिमेंट्स बचे रहेंगे यूनिवर्सल सेट में उन्हें आप लिख लेना। तो कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, थ्री फोर फाइव सिक्स। तो देखो थ्री को छोड़ो, फोर को छोड़ो, फाइव को और सिक्स को, बाकी सबको लिख लो। तो वन टू लिखेंगे, वन टू फिर seven eight nine ten, okay, one two seven eight nine और ये टेन, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब हम लोग A complement intersection B complement निकाल सकते हैं ना, तो अब मैं यहाँ पे लिखूंगी therefore A complement intersection B complement. तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या आया है लिखो यहाँ पे, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और ये टेन। फिर यहाँ पे क्या इंटरसेक्शन, तो इंटरसेक्शन लिख दो। उसके बाद बी कॉम्प्लीमेंट क्या आया है, one two seven eight nine और ये टेन, ठीक है। अब क्या करेंगे बताइए, इंटरसेक्शन का मतलब क्या, कॉमन एलिमेंट जो दोनों में है उसे आप उठाइए और लिख दीजिए। तो कौन कौन से एलिमेंट्स है जो दोनों में है, तो फाइव सिक्स बस इसमें, इसमें नहीं है। सेवन एट नाइन टेन, देखो सेवन एट नाइन टेन इसमें है, मतलब दोनों में है ना, कॉमन आ रहा है, तो इसको हम लोग लिख देंगे। क्या लिखेंगे, सेवन एट नाइन और ये टेन, ठीक है। इसको आप लिख दीजिए इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन वन को देखिए, इक्वेशन टू को देखिए, दोनों इक्वल है क्या, seven eight nine ten, seven eight nine ten, मतलब ये तो वेरीफाई हो गया, हाँ ये एकदम राइट है, कुछ भी इसमें गलत नहीं है। तो यहाँ पे लिख देंगे from one and two. One और टू से क्या वेरीफाई हो गया कि A union B the whole complement is equal to A complement intersection B complement. समझ में आया आपको? तो यहाँ पे आपका थर्ड वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। यहाँ पर देखिए ये है आपका फोर्थ सब क्वेश्चन। तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि ए इंटरसेक्शन बी और फिर इस पूरे का कॉम्प्लीमेंट किसके इक्वल है, A complement union B complement के। तो चलिए हम लोग इसको भी प्रूव कर देते हैं, मतलब वेरीफाई करते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या चाहिए होगा, ए इंटरसेक्शन बी, और फिर उसके बाद हम इसका कॉम्प्लीमेंट निकाल पाएंगे ना। चलिए आगे देखते हैं। ए इंटरसेक्शन बी मतलब क्या, सेट ए और बी में जो भी कॉमन एलिमेंट रहेगा उसे हम यहाँ पे लिख देंगे। तो देखिए कौन सा कॉमन है, कॉमन मतलब दोनों में होना चाहिए, ठीक है। वन टू इसमें नहीं है, थ्री फोर इसमें भी है, इसमें भी है, यानी थ्री फोर को हम यहाँ पर लिखेंगे थ्री कॉमा फोर। और कुछ लिख सकते हैं फाइव सिक्स, तो देखो इसमें है पर इसमें नहीं है, तो वो यहाँ पे नहीं आएगा। अभी इसका कॉम्प्लीमेंट हम लोग लिख देते हैं ए इंटरसेक्शन बी और फिर पूरे का कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या होगा, देखो ए इंटरसेक्शन बी के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उन एलिमेंट्स को छोड़ करके बाकी जो एलिमेंट्स यूनिवर्सल सेट में बचेंगे उन्हें हम लोग लिख देंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे थ्री और फोर है ना, तो थ्री और फोर नहीं लिखेंगे, बाकी सबको हम लोग क्या करेंगे, लिख देंगे। तो क्या क्या है, one two five six seven eight nine ten, चलिए लिख देते हैं। वन टू थ्री फोर नहीं आएगा क्योंकि ये इसमें आ चुका है ना, इसके लिए फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और ये टेन, ठीक है। इसको आप लिख दीजिए इक्वेशन नंबर वन। अब हमें ये बताना है, तो सबसे पहले हमें ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट निकालना पड़ेगा। तो चलिए निकाल लेते हैं। ए कॉम्प्लीमेंट कैसे आएगा, ए के अंदर जो भी एलिमेंट्स हैं उनको छोड़ करके बाकी बचे हुए एलिमेंट्स को लिख लीजिए। तो वन टू थ्री फोर इतना छोड़ दीजिए, बाकी को लिख लीजिए फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और ये टेन, ठीक है। फिर बी कॉम्प्लीमेंट, तो क्या करेंगे, बी के अंदर जो भी एलिमेंट्स हैं उनको छोड़ करके बाकी सबको लिख लेंगे। तो बी के अंदर एलिमेंट्स है थ्री फोर फाइव सिक्स, यानी ये छोड़ो, ये चार छोड़ो, बाकी सबको लिख लो। तो one two seven eight nine ten, one two seven एट नाइन और ये टेन, ठीक है। अब हमें क्या बताना पड़ेगा, देखो अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, A complement union B complement. तो चलिए निकाल लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे therefore A complement union B complement. तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या आया है, यहाँ पे लिखते हैं five six seven eight nine और ये टेन, ठीक है। फिर उसके बाद यूनियन है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा यूनियन। फिर बी कॉम्प्लीमेंट क्या है, लिखते जाइए one two seven eight nine और टेन। अब हमें क्या बताना है, दोनों का यूनियन, मतलब सब के सब एलिमेंट्स आएंगे, बस कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं होना चाहिए। तो चलिए लिख देते हैं। तो देखिए यहाँ पे वन टू वन टू पहले आएगा ना, देखो स्टार्टिंग से लिखने का वन टू, उसके बाद क्या करेंगे हम फाइव सिक्स को लिखेंगे सेवन एट नाइन टेन। तो ये तो इसमें भी है, इसमें भी है, तो एक ही बार लिखेंगे। मतलब क्या आएगा, देखो वन टू आएगा, वन टू, फिर फाइव सिक्स फाइव सिक्स और सेवन एट नाइन टेन आएगा, ठीक है। तो लिख देते हैं यहाँ पे सेवन एट नाइन और ये टेन, इसको लिखेंगे इक्वेशन नंबर टू। अब बताइए क्या ये दोनों सेम है, one two five six seven eight nine ten, और यहाँ पे भी one two five six seven eight nine ten, यानी दोनों के दोनों क्या है, बराबर है, मतलब ये वेरीफाई हो गया। तो क्या लिखोगे, वही फिर से पुराना वाला फ्रॉम वन एंड टू। देखो एग्जाम में जब भी ऐसे क्वेश्चन आए ना, आपको पूरा ऐसे लिख करके दिखाना पड़ेगा, ठीक है। फ्रॉम वन एंड टू क्या वेरीफाई हो गया है कि ए इंटरसेक्शन बी और फिर पूरे का कॉम्प्लीमेंट किसके इक्वल है, तो इसके इक्वल है A in, A complement union B complement के, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो फोर्थ वाला सब क्वेश्चन था वो भी कंप्लीट हुआ। अगला वाला देखिएगा, यहाँ पे क्या है, A is equal to A intersection B union A intersection B complement, ठीक है। तो देखो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, सेट ए तो हमारे पास है, राइट। अभी हमको ये फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी का मतलब आप कितने बार फाइंड आउट कर चुके हो, अब मुझे पूरा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, है ना। सेम सेम एलिमेंट को यहाँ पे लिख दो, ए और बी में सेम क्या है, थ्री फोर, तो लिख दीजिए। फिर उसके बाद हम क्या निकालेंगे, तो बी कॉम्प्लीमेंट, बी कॉम्प्लीमेंट कैसे आएगा, तो बी के अंदर जो भी एलिमेंट्स हैं उनको छोड़ करके बाकी जो इसमें एलिमेंट्स बच रहे हैं यूनिवर्सल सेट में उनको आप लिख दीजिए। तो थ्री फोर फाइव सिक्स इनको निकाल दीजिए और बाकी सबको लिख लीजिए one two seven eight nine ten लिख देते हैं यहाँ पे one two seven eight seven eight nine और ये टेन, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए होगा, तो अब हमें ये चाहिए होगा ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। तो चलिए ये भी फाइंड आउट कर लेते हैं, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। तो सेट ए देखेंगे और इसको देखेंगे, ठीक है।
तो अभी इंटरसेक्शन मतलब क्या, कॉमन। तो ए को देखो और इसको देखना, इसको, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला गया है, बी कॉम्प्लीमेंट दिखाई दे रहा है ना आपको, इधर देखो, ठीक है। तो इसको देखना है, इसको कॉमन क्या है इसमें, वन टू थ्री फोर इधर है, इधर one two seven eight nine ten, तो सेवन एट नाइन टेन तो इसमें है नहीं, थ्री फोर इसमें नहीं है, वन टू देखो दोनों में है, यही कॉमन है, तो इसको हम लिख लेते हैं वन और टू, ठीक है। तो जो भी हमको चाहिए था वो तो हमने निकाल लिया, अब हम ये पूरा फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो कैसे होगा, यहाँ पर लिखिए therefore A intersection B union A intersection B complement, ठीक है। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या आया है, लिखिए यहाँ पे थ्री कॉमा फोर, फिर यूनियन, और उसके बाद ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट कितना आया है आप लोग देख सकते हो, ये देखो वन टू, यहाँ पे लिख देते हैं वन टू, मतलब इसका फाइनल आंसर हमको क्या मिलेगा, यूनियन मतलब सारे के सारे एलिमेंट्स आने चाहिए, तो वन टू थ्री फोर लिख देंगे हम लोग, वन टू थ्री और ये फोर, ठीक है। तो ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर वन, लिख दो इसको, चलो इक्वेशन वन लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ पे सेट ए क्या है इसे भी हम लिख देते हैं, ए इज इक्वल टू क्या है वन टू थ्री और ये फोर, इसको आप इक्वेशन टू लिख दीजिए। इक्वेशन वन और टू में देखिए सेम टू सेम एलिमेंट्स हैं कि नहीं, one two three four, one two three four, यानी ये वेरीफाई हो गया। तो क्या लिखेंगे, therefore from one and two it is verified that A is equal to A intersection B union A intersection B complement, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फिफ्थ वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है, आप लोग देख सकते हो ये इसका सॉल्यूशन। और मैं आपको सिक्स्थ वाला भी बता देती हूँ, लेकिन पहले आप चलो इसको लिखो। चलिए इसे में मैं आपको सिक्स्थ वाला भी बताने की कोशिश करती हूँ। तो उसमें क्या है ना, यहाँ पे बी है, पहले मैं क्वेश्चन लिख लूँ फिर समझाती हूँ। यहाँ पर देखिएगा सिक्स्थ वाले में क्या है, यहाँ पर बी है और A intersection B union A complement intersection B, ठीक है, ऐसे करके दिया गया है। तो क्या करना पड़ेगा हमको, बी तो हमको मिल जाएगा इधर से, यहाँ पर देखो ए इंटरसेक्शन बी निकालना पड़ेगा। तो ये देखिए हमने पहले से निकाला हुआ है A intersection B three comma four, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए होगा, तो ए कॉम्प्लीमेंट, तो बी का कॉम्प्लीमेंट जो है इसे मैं मिटाती हूँ, यहाँ पे ए कॉम्प्लीमेंट निकाल लेते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट। तो कैसे आएगा, ए के सारे एलिमेंट्स छोड़ करके वन टू थ्री फोर को छोड़ दो, five six seven eight nine ten आ जाएगा, five six seven eight nine और ये टेन, ठीक है। फिर अभी हमको क्या बताना पड़ेगा, ए कॉम्प्लीमेंट, ओके चलो इधर ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, तो कहाँ कहाँ देखेंगे बताइए, यहाँ पे बी है, यहाँ पे ए कॉम्प्लीमेंट है, तो ये दोनों को देखेंगे, ठीक है। हमें इंटरसेक्शन बताना है, मतलब कॉमन एलिमेंट फाइव सिक्स इसमें भी है, इसमें भी है, बाकी और कुछ है क्या सेम सेम नहीं ना, तो फाइव और सिक्स को यहाँ पे लिख दीजिए। तो ये आपको क्या मिला, ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, ठीक है। अब फाइनली हम लोग ये फाइंड आउट करेंगे, यानी कि A intersection B union union A complement intersection B, ठीक है। तो A intersection B three comma four यही है, ये तो ठीक है। Union A, A complement intersection B क्या आया है, फाइव सिक्स, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं फाइव और ये सिक्स। समझ में आ रहा है कि नहीं? मैं उसी में आपको बता रही हूँ ना, सेम टू सेम तो है, सेम टू सेम नहीं है, थोड़ा अलग है, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से करिएगा अलग अलग अपनी नोटबुक में, मैं तो इधर सेम, अ, एक ही में कर दे रही हूँ, पर आप मत करना, ठीक है ना, अलग अलग करना। चलो अब हमें क्या बताना है, यूनियन बताना है, मतलब सारे के सारे एलिमेंट्स आएंगे, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा और ये सिक्स आएगा। इसको आप इक्वेशन वन लिखना, उसके बाद यहाँ पे, अ, सेट बी लिखेंगे हम। सेट बी में कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, three four five six. Okay चलो इसको मिटा देते हैं, थ्री फोर फाइव सिक्स, ये इक्वेशन नंबर टू। अब बताइए दोनों इक्वल है क्या, इक्वेशन वन और two, three four five six, three four five six. तो इसका मतलब क्या हुआ, from one and two it is verified that B is equal to, पूरा ही लिख देती हूँ, B is equal to A intersection B union A complement intersection B complement, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सिक्स्थ वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब बस एक ही सब क्वेश्चन बचा हुआ है, सेवेंथ वाला, वो भी बताऊंगी, पहले आप इसको लिख लीजिए और हाँ लिख लीजिए, इसको मैं रफ कर देती हूँ। लास्ट वाला सब क्वेश्चन देखिएगा, ये एक फॉर्मूला है जो आपको आगे वाले क्वेश्चन में बहुत ही हेल्प करेगा, इसीलिए आप इसको याद ही कर लो। क्या है यहाँ पे, N of A union B is equal to N of A plus N of B minus N of A intersection B, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा आगे वाला क्वेश्चन है ना, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स, उसमें हम ये वाले फॉर्मूले का यूज करने वाले हैं, इसलिए आप इसको ध्यान में रखना। यहाँ पे याद है ए यूनियन बी, तो यहाँ पे ए इंटरसेक्शन बी आता है। अगर यहाँ पे समझिए मुझे क्या चाहिए, ये चाहिए, तो मैं इसको इधर ले लूंगी, इसको उधर, ठीक है। तो इसी फॉर्मूले से दो फॉर्मूले बन करके तैयार हो जाएंगे। क्या कर सकते हैं, इधर उधर, देखो इसको उधर इसको इधर, मतलब हमें जो निकालना है, जैसे समझिए हमको ये निकालना है और हमारे पास ये तीनों वैल्यूज है, तो ये फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। लेकिन आपके पास ये, ये, ये है और ये आपको बताना है, तो इसको इधर ले लो और उसको उधर, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलो आगे वाले क्वेश्चन में समझ जाओगे। अभी मैं इसको सॉल्व करती हूँ, हमें ये वेरीफाई करना है, ठीक है। तो सबसे पहले ए यूनियन बी निकालेंगे, ए यूनियन बी, तो पता ही है आपको यूनियन क्या होता है, सारे एलिमेंट्स आएंगे, बस रिपीट नहीं होगा।
One two three four five और ये सिक्स। हमें क्या चाहिए? Number of A union B, यानी कि इस सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स है वो। तो देखो यहाँ पे लिखेंगे हम N of A union B, कितने हैं काउंट करिए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे लिख दीजिए छः, ठीक है। इसको आप लिखिएगा इक्वेशन नंबर वन। अब हमें क्या चाहिए? एन ऑफ ए, तो N of A, N of A तो मिल जाएगा ना। एन ऑफ ए कितने एलिमेंट है सेट ए के अंदर? एक दो तीन चार, यहाँ पे लिख दीजिए चार। फिर एन ऑफ बी, तो सेट बी के अंदर कितने एलिमेंट्स है? एक दो तीन चार, यहाँ पे भी लिख दीजिए चार। और क्या चाहिए? ए इंटरसेक्शन बी का भी, मतलब ये एन चाहिए हमको, नंबर चाहिए। तो पहले तो हम ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे। ए इंटरसेक्शन बी मतलब कॉमन एलिमेंट जो दोनों में हो, तो दोनों में क्या है? थ्री फोर लिख देते हैं यहाँ पे, थ्री एंड फोर, ठीक है। अब N of A intersection B क्या हो जाएगा? टू होगा, एक दो है ना, टू होगा, ठीक है। अब हम लोग ये फाइंड आउट कर लेते हैं। तो देखो कैसे होगा, यहाँ पे लिखिए therefore N of A plus N of B minus N of A intersection B, ठीक है। तो एन ऑफ ए कितना आया था, ये देखो यहाँ पे four plus N of B four minus N, N of A intersection B is two. चलो इसको सॉल्व करो, चार और चार कितना हो जाएगा? आठ, आठ में से दो को माइनस करोगे तो सिक्स। इसको लिखे इक्वेशन नंबर टू। तो इक्वेशन वन को देखो, टू को देखो, यहाँ पे भी सिक्स, यहाँ पे भी सिक्स, मतलब ये दोनों क्या है, बराबर है, इक्वल है, तो ये, ये वेरीफाई हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे therefore from one and two, from थोड़ा अच्छे से लिखती हूँ, फ्रॉम वन एंड टू। अभी वन और टू से क्या वेरीफाई हो गया कि this is equal to this, लिख देते हैं यहाँ पे N of A union B is equal to N of A plus N of B minus N of A intersection B. वैसे ये सारे फॉर्मूले ना आपने कब सीखे थे? नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी सीखे थे जब सेट पढ़ा था तो, ठीक है। याद नहीं है तो कोई बात नहीं, अभी यहाँ पे आप याद कर लीजिए, ठीक। चलिए यहाँ पे आपका जो फिफ्थ क्वेश्चन था वो कंप्लीट हो चुका है। इसमें सेवन सब क्वेश्चन दिए गए थे, सबके सब मैंने आप लोगों को सॉल्व करके दिए हैं, ठीक है। तो अच्छे से बस आप लिख लो इसको। अब हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, लेकिन उसके भी पहले आप लोगों को कुछ फॉर्मूले में बता देती हूँ जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे पहला formula N of A union B अगर आपको फाइंड आउट करना है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो N of A plus N of B minus N of A intersection B, ठीक है। तो अगर आपने ये एक फॉर्मूला याद कर लिया ना तो आपको दो फॉर्मूले याद हो जाएंगे, ध्यान देना जरा। अब समझिए ये फॉर्मूला आपको याद है, ठीक है। अभी देखना इस फॉर्मूले की हेल्प से हम एक और फॉर्मूला बना सकते हैं N of A intersection B का, ठीक है। क्या किया हमने पता है आपको, ए इंटरसेक्शन बी जो है ना, ये वाला, इसको हमने इधर ले लिया, तो ये इधर माइनस में, इधर आने के बाद प्लस में हो जाएगा। फिर N of A plus N of B, अब क्या करेंगे, इसको उधर ले लेंगे तो ये इधर प्लस में, उधर जाने के बाद माइनस में, यानी N of A union B हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप एक फॉर्मूला याद कर लेते हो तो आपको कितने फॉर्मूले लर्न हो जाएंगे, दो, ठीक है। तो याद रहेगा ना। अब समझिए कि हमको ए यूनियन बी बताना है, लेकिन हमारे पास ना ये नहीं है, क्योंकि जब तक आपके पास ए इंटरसेक्शन बी नहीं रहेगा तब तक आप नहीं बता पाओगे। तो उसके लिए एक और फॉर्मूला है, देखो ये वाला, N of A union B is equal to N of X minus N of A union B और फिर इसका कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। तो इसको भी आप याद कर लीजिएगा। अब अगला वाला फॉर्मूला देखिए, अब समझिए आपको एन ऑफ बी बताना है, तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, N of A intersection B plus N of A complement intersection B. अब अगर आप ये, ये वाला फॉर्मूला याद कर लेते हो तो आपको एक और फॉर्मूला याद हो जाएगा। एक तीर से दो निशाने, एक फॉर्मूला याद करोगे दो याद हो जाएंगे। कैसे, देखो अब समझिए आपको ये बताना है N of A complement intersection B, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, थोड़ा कोशिश करो इसको डिराइव करने की। देखो क्या करेंगे हम, ये तो मैंने लिख दिया है, ठीक है, इसको हम इधर ले लेंगे, ये बी के पास इक्वल के इधर, तो क्या हो जाएगा देखो N of B minus N of A intersection B, सही है कि नहीं। इसको मैंने इधर ले लिया तो ये इधर प्लस में, इधर आया तो माइनस में, ये तो प्लस में रहेगा ही, ठीक है। बस इसको थोड़ा सा ऐसे उल्टा करके लिख दिया, ओके। तो अगर आप ये फॉर्मूला याद कर ले तो आपको ये दो फॉर्मूले लर्न हो जाएंगे। वैसे ही अगला वाला भी है, ये फोर्थ वन, ठीक है। क्या है यहाँ पे एन ऑफ ए अगर आपको बताना है तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, N of A intersection B plus A N of A intersection B complement, ठीक है। अब समझिए आपको ये बताना है N of A intersection B complement, ठीक है, आपको ये बताना है, तो कैसे बताओगे, देखो इसी की हेल्प से हम लोग ये फॉर्मूले को भी बनाएंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसको मैं इसके पास ले लूंगी तो क्या हो जाएगा, N of A minus N of A intersection B. बात समझ में आई कि नहीं? तो देखा आपने, अगर आप ये, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीन फॉर्मूले याद कर लेते हो तो तीन और आपको अपने आप ही याद हो जाएंगे, क्योंकि ये तीनों फॉर्मूले इसी फॉर्मूले से क्या हुए हैं, डिराइव्ड हुए हैं, ठीक है। और ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा। तो ये कुछ फॉर्मूले थे जो आप लोगों को याद करके रखना है, चाहिए तो लिख करके रखो नोटबुक में एकदम अच्छे से, साफ साफ सुंदर सुंदर, तभी तो जब ज़रूरत पड़े तब आप देख सकते हो। ओके, चलो यहाँ पे एक, एक और चीज़ आपको बता देती हूँ, De Morgan's law, De Morgan's law. तो इसमें क्या होता है, समझिए ऐसा है, ए इंटरसेक्शन बी और फिर यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट है, तो कॉम्प्लीमेंट दोनों के पास चला जाएगा, यानी ए कॉम्प्लीमेंट उसके बाद बी कॉम्प्लीमेंट, ये इंटरसेक्शन है ना तो यूनियन हो जाएगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगर ऐसा है ए यूनियन बी, फिर यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, ए यूनियन बी और पूरे का कॉम्प्लीमेंट है अगर, तो क्या हो जाएगा, देखिए कॉम्प्लीमेंट दोनों के पास चला जाएगा, तो ए कॉम्प्लीमेंट बी कॉम्प्लीमेंट, ये यूनियन है ना, तो यहाँ पे इंटरसेक्शन कर दीजिए, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूले थे और ये जो लॉ मैंने आपको बताया इसको याद रखिएगा। अभी हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि if A and B are the subsets of the universal set X, यानी कि आपके पास एक यूनिवर्सल सेट है एक्स, ठीक है, जिसके सबसेट्स हैं ए और बी सेट, और इसमें क्या दिया गया, एन ऑफ एक्स कितना है, 50। चलो जो दिया है उसको हम लिखते जाते हैं, N of X which is equal to 50 and N of A which is equal to 35, then N of B which is equal to 20, और क्या दिया है, N of A complement intersection B complement कितना है, 5। ये सब कुछ दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे लिख दीजिए गिवन। तो हमको फाइंड करना है, क्या क्या फाइंड आउट करना है। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसमें चार सब क्वेश्चंस दिए गए हैं, एक एक करके हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट वन देखते हैं क्या दिया इसमें, N of A union B. Okay, चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ N of A union B, ये आपको बताना है। तो इसके लिए फॉर्मूला मैंने सिखाया था ना, बताइए कितने फॉर्मूले सीखे थे हमने, दो, एक तो ये वाला, दूसरा ये वाला। तो कौन सा यूज करना चाहिए हमको, अगर हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे तो हमें ये चाहिए, ये चाहिए, तो एन ऑफ ए है, एन ऑफ बी है, ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन N of A intersection B है आपके पास नहीं है और आप फाइंड भी नहीं कर पाओगे, तो फिर ये फॉर्मूला तो यहाँ पे यूज होने से रहा, ये यूज नहीं हो पाएगा। तो सेकेंड भी तो फॉर्मूला है, n of A union B is equal to n of X minus n of A union B complement, right. तो यहाँ पे हम ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। अब एक और सवाल आपके मन में आएगा कि हमारे पास ये तो है, देखो एन ऑफ एक्स है, लेकिन ये नहीं है, N of A union B complement तो है ही नहीं, है क्या कहीं पे, देखो देखो है नहीं है। पर मैंने आप लोग को डी मॉर्गन का लॉ बताया ना कि ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाता है, ये जो कॉम्प्लीमेंट है दोनों के पास चला जाता है और यहाँ पे इंटरसेक्शन हो जाता है। तो इसका वैल्यू हमारे पास है, ये देखो यहाँ पे A complement intersection B complement है ना, मतलब हम यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो चलिए लिखते हैं यहाँ पे, आ, मैं क्या लिखूंगी, देखो यहाँ पे N of A union B which is equal to N of X minus N of A union B complement, ठीक है। अब क्योंकि हमारे पास इसका वैल्यू नहीं है तो क्या करना पड़ेगा, डी मॉर्गन लॉ से इसको हम चेंज कर देंगे। यहाँ पे लिखेंगे N of X minus N of A union B complement, क्या हो जाता है, A intersection A complement intersection B complement, यानी इस तरीके से।
ऐसा, ठीक है। कौन से लॉ से लिखा, डी मॉर्गन लॉ से, यहाँ पे लिख दीजिए डी मॉर्गन्स लॉ। यहाँ पे डी मॉर्गन्स लॉ का यूज़ किया ना, तो ऐसे करके आप लिख दीजिएगा और यहाँ पे बाय भी लिखिएगा, बाय डी मॉर्गन्स लॉ। अब उसके बाद एन ऑफ एक्स कितना है, 50 minus N of A, A complement intersection B complement क्या हो जाएगा, ये देखो कितना है 5, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा 5। 50 माइनस 5 करेंगे तो क्या आएगा, 45। मतलब यहाँ पे लिखिए therefore N of A union B कितना आ गया, 45। इसको आप एक बॉक्स में कर दीजिए। यहाँ पे आपका पहला वाला सब क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अगला वाला देखते हैं, सेकेंड वन। इसमें क्या बोला गया है, क्वेश्चन देखते हुए एक बार, N of A intersection B, okay, A intersection B. तो यहाँ पे हम कौन सा फॉर्मूला यूज करें, देखो ये वाला हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं क्या, ये वाला ए इंटरसेक्शन बी। ये देखो हमारे पास क्या क्या होना चाहिए, एन ऑफ ए होना चाहिए, एन ऑफ बी होना चाहिए और N of A union B होना चाहिए। हमारे पास N of A union B है क्या, ये देखो ना अभी अभी निकाला, निकाला था ना। तो क्या करेंगे हम, ये वाला जो फॉर्मूला है ना दिस वन, इसको यूज कर लेंगे। तो यहाँ पर लिखते हैं N of A intersection B. देखो ना इसको आप याद करने की कोशिश करो कैसे होगा। यहाँ पे लिखने का N of A plus N of B minus, अब देखो यहाँ पे इंटरसेक्शन है तो इधर यूनियन आएगा, N of A union B, ठीक है, समझ में आ गया आपको। अब उसके बाद वैल्यूज रखते हैं, एन ऑफ ए कितना है, इधर से ले लो 35 plus N of B is 20 minus N of A union B is 45, okay. ये कहाँ से लिखा बताओ, ये तो हमने 1 से लिखा, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो फ्रॉम 1, 1 से ही लिखा ना, कहाँ से लिखा, 1 से ही लिखा। अब इसको सॉल्व करिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो 35 प्लस 20 कितना हो जाएगा, अब 35 प्लस 20, तीन दो पाँच, 55, 55 माइनस 45, 0, 10 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते therefore N of, therefore N of A intersection B which is equal to 10, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सेकेंड वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। उसके बाद अभी अगला वाला देख लें, चलिए देख लेते हैं थर्ड वन। तो यहाँ पे लिखते हैं थर्ड नंबर डाल के, क्वेश्चन क्या है, N of A complement intersection B complement. ये भी एकदम इजी ही है, फॉर्मूला तो आपके सामने ही है। N of A complement intersection B complement, तो यहाँ पे हम कौन सा फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, इसके लिए मैंने फॉर्मूला बताया था कि नहीं, ये देखो इधर A complement intersection B complement, ये देखो ये रहा। देखो फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार याद कर लिया ना तो ये सारे क्वेश्चन तो कुछ भी नहीं है, इसीलिए याद करो। तो क्या लिखेंगे हम, और यहाँ पे यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं ना, तो क्या हो जाएगा, देखिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली कर रही हूँ, आप नीचे करिएगा। क्या लिखेंगे, N of B minus N of A intersection B, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये वाला फॉर्मूला यूज किया, गड़बड़ नहीं करिएगा। ये देखो ए के ऊपर कॉम्प्लीमेंट है तो ये वाला, अगर बी के ऊपर कॉम्प्लीमेंट रहता तो ये वाला, ठीक है। अभी वैल्यूज पुट करते हैं ना, तो एन ऑफ बी कितना है, एन ऑफ बी ये देखो twenty, N of A intersection B ये देखो टेन, कहाँ से लिखा, टू से लिखा, यहाँ पे लिख दीजिए फ्रॉम टू, माइनस करोगे तो टेन आएगा। यहाँ पे लिख देते therefore N of A complement intersection B which is equal to ten, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो थर्ड सब क्वेश्चन था ये भी कंप्लीट हो चुका है। अभी एक ही सब क्वेश्चन बचा हुआ है, लास्ट वन, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए नीचे ही मैं कर रही हूँ, आप समझ जाइएगा, ठीक है ना। अगला क्या है, N of A intersection B complement, ये भी बहुत ही आसान है। अम, एक काम करते हैं, इसको मैं इधर नहीं करूँगी, मैं इधर करूँगी, ठीक है। लेकिन आप ना इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले आप लिख लीजिए इसको, फिर फोर्थ वाला मैं आपको समझा देती हूँ। देखिए यहाँ पर ये आपका fourth question, N of A intersection B complement हमको बताना है। तो यहाँ पे हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ये देखो मैंने आपको दिया था ना ये वाला, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं, यहाँ पे लिखते हैं हम N of A intersection B complement which is equal to, फॉर्मूले में क्या है सबसे पहले एन ऑफ ए, तो यहाँ पे लिखिए एन ऑफ ए। देखो इसमें क्या होता था, एन ऑफ बी, अगर ए के ऊपर कॉम्प्लीमेंट है यहाँ पे बी आता है, ठीक है, बाकी आगे का तो वही ए इंटरसेक्शन बी और इसमें भी ए इंटरसेक्शन बी, सब कुछ सेम रहेगा। बस अगर ए के ऊपर कॉम्प्लीमेंट है तो यहाँ पे बी लिखने का, अगर बी के ऊपर मतलब बी का कॉम्प्लीमेंट है तो यहाँ पे ए लिखने का, ठीक है। Minus N of A intersection B आ जाएगा। वैल्यूज पुट करते हैं तो एन ऑफ ए कितना है, यहाँ से ले लीजिए value thirty five minus N of A intersection B, ये देखो यहाँ पे आया था टेन, है ना, कहाँ से लिखा, टू से लिखा, यहाँ पे लिख दीजिए फ्रॉम टू, ठीक है। अब यहाँ पे therefore N of A intersection B complement क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव माइनस टेन करिए, यहाँ पे फाइव यहाँ पे टू, क्या आया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग देख सकते हो, ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। अब जो हमारे बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे, ओके। चलो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।